प्रेंड्स वेल्कूम टू माई चैनल शेशी गुपतास किच्छन मैं आपको बनाना सिखा रही हूं उसकी एक सीरीज में आपको बता चुकी हूं उसमें हमने कैसे इसको त्यार करना है और उस्तवरों त्यार हो जाएगा तो अब हमने उसको कैसे छान करके रख भरना है बोटल में अब इसको बनाएवे आप मेरी फर्स सीरीज देखिए उसके बाद आप समझ पाएंगे कि मैं आपको क्या बताना चाहरी हूं वैं उसमें एक ऐसा है जो हम अपने पील से बनाते हैं और इसमें केमिकल बिल्कुल नहीं होता है यह गुड़ पानी और लेमन पील या कोई भी पीलो उसको मिक्स करके रखते हैं 1, 3, 10 की रिशो में तो उसके बाद यह तीन महिने तर रखा जाता है उसके बाद हम इसको चाहन के बटल में भर लेते हैं तो इसमें यह मैं चाहन के आपको बताती हूं यह इसको आपको पुरा डिटेल देखने के लिए मेरा पहला सीरीज देख लीजी का आप देख्या हच्यान के ग रही बताती और अब बताते हैं देख्याण को तीन की इसन मेरा उपलेशल में महीं वालत ठीक है हमेरीश यहमें आपको जान का विटेख भी बताता है जिसमें छेद हो उसे अच्छे से चंग जाएगा और हमारा गुद्दा नीचे रह जाएगा आपने इस गुद्दे को फेकना नहीं है इसको आप सुखा करके इसको आप सुखा लीजिए और या अदर्वाइस इनको थोड़ा-थोड़ा करके प्लांच में डाल सकते हैं इससे भी आप ड्रब कर सकते हैं तो यह साफ हो जाएगा लेकिन इसको निकालने के लिए आपको ब पांच बटल बनाई थी यह देखिए इसको इमें छान लिया यह पर हमने फेकना नहीं है बिल्कुल भी यह बहुत यूसफुल होता है और इसको आप प्लांट में डालते हैं तो प्लांच में बहुत हल्दी रहते हैं बहुत थोड़ा-थोड़ा ढालना है इनको ड्राई कर प्लांच में एक चमच करके डाल सकते हैं रोज हपते में एक दिन डाल दीजिए रोज की जड़त नहीं होती है यह देखिए हम मैंने चान दी है कितना बहुत है इसमें से लेमन उसकी किश्बू आ रही है मौसमी और लेमन का छील का था यह देखो लाच्चा कलर है और स्मे ले लिजिए मैं इसको इस बॉटल में भरके रखते हूँ यह डाल देंगे हमां और पिर मैं आपको इस सीरीज में इससे नेक्स सीरीज में बताऊंगी इसके यूजिस क्या-क्या है इसके बहुत सारी यूजिस है इससे आप प्लास्टिक साफ करिए स्टील लोगा सब भठन साफ करने के लिए बहुत अच्छा रहता है इसमें जागता लेकिन यह बहुत अच्छा क्लीन करता और इसमें कोई नहीं कैमिकल नहीं है इसको धक्करम क्याप लगा दिया तियार हो देख लेंगे स्प्रे करके यूजिस कर सकते है किसी भी जिग्हें डाल देंगे इ यह यूज की काम हो जाएगा, मैं आपको बताऊंगे इसका यूज करना, कोई भी गंदी चीज ले लीजिए, आप उसको रगण के देखेंगे तो इस बहुत अच्छे साफ कर देगा, मैं अभी आपको कोई साफ कर के दिखाते हूँ अब यह मेरे पास यह लाइटर है, इसको मैं साफ कर के दिखाती हूँ आपको, इसको मैंने थुड़ा सा, यह थुड़ा सी सुदाथ पड़े में देखी, यह मैं इसको हाथ से लगा दी है मैंने, थोड़ी धिर में यह रगण रगणने से थोड़ी दे चोड़ने के बाद रगण दीजिए, यह देखें, जखेंगे जंग का निशान सब चला गया है ना जादू कितने काम करता है यह देखिए जंग के निशान सब गायव हो रहे हैं अब बिल्कुल नए कितने यह बन जाएगा आपका लाइटर जैसे नए आपने मार्केट से भी खरीदा है इसमें कितने स्टेंस थे आपने देखे थे अब मै सब भी खाला हो गया है इसमें सब निकल गए है इसके जंग के निशान रस्ट के तो ऐसे ही आप किसी भी चीज को प्लास्टिक को स्टील को इवन जो आयोडाइस सिल्वर हो जाते हैं खराब उनको भी आप इससे साफ कर सकते हैं आपको मेरा यह पसंद आयो बनाने का तरीक प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और कमेंट में जरू बताइए कि आपको यह विधी कैसे लगी और प्लीज घर में बनाना शूर कीजिए तो सेव एन्वार्मेंट इसके लिए हमने जरू दी है कि हम अपने इन पील को यूज करें ना कि उनको तो मुझे त्सक्राइब की पील के लिए सब्सक्राइब कीजिए मैं यह निए ना कि ए्ल का धूज के विए ना कि आपके लेगा जाफ